झारखंड में विधानसभा चुनाव से पहले विपक्षी विधायकों का पाला बदलने का दौरा जारी है। नया नाम BSP विधायक कुशवाहा शिवपूजन मेहता का सामने आया है। अटकलों के मुताबिक शिवपूजन मेहता जल्द बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। BSP विधायक ने दिवाली के दिन जमशेदपुर में सीएम रघुवर दास इनसे मुलाकात की और बंद कमरे में आधे घंटे तक बातचीत की। हालाँकि मेहता ने इस मुलाकात को अनौपचारिक बताते हुए कहा कि वे सीएम को दिवाली की बधाई देने आए थे, लेकिन उनके इस मुलाकात से अटकलों का बाजार गर्म है। उधर सीएम रघुवर दास ने कहा कि कई विपक्षी नेता जल्द ही बीजेपी में शामिल होने वाले हैं। ये लोग डबल इंजन की सरकार के कामकाज को देखकर पार्टी में शामिल हो रहे हैं। सीएम ने कहा कि रघुबर का मतलब राम और दास का मतलब हनुमान होता है। मैं हनुमान हूं जो जनता यानी अपने रघुबर से आशीर्वाद मांग रहा हूं। जेडीयू के चुनाव लड़ने के सवाल पर उन्होंने कहा कि हर पार्टी को चुनाव लड़ने का हक है। मुख्यमंत्री रघुवर दास जमशेदपुर दौरे पर है। सोमवार शाम को वे सिदगोड़ा स्थित सूर्य मंदिर पहुँचे और छठ पूजा की तैयारियों की जानकारी ली। सीएम इस मंदिर के मुख्य संरक्षक है। इससे पहले उन्होंने पूरे परिवार के साथ अपने एग्रीगो स्थित आवास पर गोवर्धन पूजा की, जिसके बाद वे विधानसभा क्षेत्र के निरीक्षण पर निकल गए। बता दें कि कुछ दिन पहले जेएमएम और कांग्रेस के चार विधायकों ने बीजेपी का दामन थाम लिया। अब पलामू के हुसैनाबाद के BSP विधायक शिवपूजन मेहता को लेकर चर्चा तेज है।